नमस्कार, स्वागत है आपका Meenakshi's Kitchen में। आज मैं शेयर कर रही हूँ मेथी मुठिया की रेसिपी। साथ ही इस मुठिया से आज हम बनाएंगे टेस्टी सब्जी। तो सबसे पहले हम बनाएंगे मुठिया। मुठिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले ली हरी मिर्च और थोड़ी सी ले ली मैंने यहाँ पर ये अदरक। मैंने यहाँ पर एक हरी मिर्च ली है, ये तीखी है हरी मिर्च। आप चाहें तो हरी मिर्च की क्वांटिटी अपने हिसाब से बढ़ा भी सकते हैं। अब इन दोनों को हम कूट लेंगे। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी ऐड कर सकते हैं, पर फिलहाल लहसुन मैंने इसमें ऐड नहीं की है। इसको हम इस तरीके से कूट कर ले लेंगे। तो ये देखिए, अदरक और हरी मिर्च को मैंने इस तरीके से कूट लिया है। अब मैंने यहाँ पर ले लिया एक बड़ा मिक्सिंग बोल। मैं इसमें डाल दूंगी आधा कप गेहूं का आटा, आधा कप ही मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन। अब मैं इसमें डाल दूंगी मेथी। मेथी को मैंने साफ करके इस तरीके से छोटा-छोटा कट कर लिया और कट करने से पहले ही इसको मैंने अच्छे से धो लिया था। तो मैंने यहाँ पर करीबन एक से डेढ़ कप मेथी यहाँ पर ली है। अब इसमें ऐड कर देंगे धनिया बारीक कटे हुए। धनिया का भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर मुठिया में आ जाएगा। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी अदरक और हरी मिर्च जो हमने कूट कर रखी हुई है। फ्रेशली ग्राइंड की हुई अदरक और हरी मिर्च का टेस्ट इसमें बहुत ही बढ़िया आएगा। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दो चम्मच सफ़ेद तिल। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर। थोड़ा सा ऐड करेंगे हल्दी पाउडर करीबन one fourth teaspoon. Half teaspoon add करेंगे गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ऐड करेंगे नमक। नमक मैंने इसमें कम ही डाला है। आधा चम्मच जीरा पाउडर और दो पिंच ऐड कर देंगे इसमें बेकिंग सोडा। इससे हमारी एकदम मुठिया खस्ता भी बनेंगी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनेंगी। आधा नींबू का रस मैंने इसमें डाल दिया। अब इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल और इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। चाहे तो स्पून की हेल्प से या फिर हाथों की हेल्प से। इसको पहले आप अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद इसका हमें सेमी सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करना है। तो इस तरीके से मैंने स्पून से इसको हल्का हल्का मिक्स कर दिया। इस तरीके से मिक्स करने के बाद अब इसका हम डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी मैं इसमें ऐड करती जाऊंगी और इसका मैं सेमी सॉफ्ट डो लगाकर तैयार कर लूंगी। तो जिसमें हमने अदरक और हरी मिर्च कूटी थी उसमें ही पानी रिंस करके मैंने यहाँ पर पहले ले लिया। अब इसमें पानी धीरे धीरे ऐड करते जाएंगे और इसका सेमी सॉफ्ट डो लगाकर हम तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये डो लगाकर तैयार कर लिया है। इतना सॉफ्ट रखा है डो को मैंने। अब इसमें से हम मुठिया बना लेंगे। तो इस तरीके से थोड़ा सा डो हाथों में लेकर इसको हम लंबी लंबी इस तरीके से शेप दे देंगे। लंबे लंबे रोल बना लेंगे इस तरीके से।
आप चाहे तो उसको गोल शेप में भी बना सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से मैं बना लेती हूँ, जैसे एक बैच में मेरी जितनी फ्राई हो जाएंगी उतनी मैं पहले बनाकर रख लूंगी और जब ये फ्राई हो रही होंगी तो साथ साथ में दूसरी भी बना लूंगी इस तरीके से। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये बना ली है। पहले इनको हम फ्राई कर लेते हैं। इसको फ्राई करने के लिए ऑयल गर्म करने के लिए मैंने रख दिया था। मीडियम हॉट ऑयल में इसको आप फ्राई कर लें जब तक कि अच्छे से ये क्रिस्प ना हो जाए। मीडियम हीट पे ही इसे आप फ्राई करें ताकि अंदर से भी अच्छे से ये पक जाए और बाहर से भी एकदम ये क्रिस्प हो जाए। अब इसको आप हल्का हल्का ही टच करें। जब आपको लगे ये हाफ डन हो गई है, यानी हल्की हल्की फ्राई हो गई है, तभी इसको आप हल्के हाथ से पलट दें और हर तरफ से पलट पलट कर इसको अच्छे से आप क्रिस्प होने तक फ्राई कर लें। तो ये देखिए मेरी मुठिया क्रिस्प होना शुरू हो गई है। मैंने यहाँ पर ये मुठिया फ्राई करके बनाई है। मुठिया को स्टीम करके भी बनाया जा सकता है। तो ये देखिए ये मुठिया मेरी फ्राई हो गई, अच्छे से ये क्रिस्प हो गई है। तो मैं इसे निकाल देती हूँ और दूसरा बैच भी इसी तरीके से हम फ्राई करके ले लेंगे। अच्छे से ये क्रिस्प हो गई है, ये देखिए बहुत अच्छा कलर भी इसमें आ गया है। मुठिया में मसालों की क्वांटिटी और हरी मेथी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए एक बैच मेरा यहाँ पर ये फ्राई हो गया। तो ये फ्राई की भी मुठिया मैंने यहाँ पर ये ले ली है। अब आप चाहें तो इस मुठिया को ऐसे ही खा लें चाय के साथ या फिर ऐसे स्नैक्स की तरह या फिर चटनी के साथ, कैसे भी इसे आप खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। चाहे तो इसकी आप सब्जी भी बना सकते हैं, सब्जी भी इसकी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो सब्जी भी मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ इसकी। सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया एक बड़े साइज का प्याज, चार कलियां लहसुन की ले लिया और थोड़ी सी ले ली मैंने यहाँ पर ये अदरक, और ले लिए मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज के टमाटर। टमाटर को भी इस तरीके से मैंने रफली चॉप कर लिया है। सबसे पहले प्याज, लहसुन और अदरक को हम ग्राइंडर के जार में डालकर पीस लेंगे और इसकी हम एक पेस्ट बना लेंगे। इनको मैं डाल देती हूँ ग्राइंडर के जार में इसको पीसने के लिए। जैसे मैं यहाँ पर ये प्याज, लहसुन और अदरक ग्राइंड कर रही हूँ मिक्सी के जार में डालकर, उसके बाद टमाटर भी इस तरीके से ही हमें पीस कर ले लेना है। तो ये देखिए प्याज, अदरक, लहसुन को मैंने पीस कर इसकी इस तरीके से ये पेस्ट बना ली। अब मैंने गैस रख दिया ये पैन, पैन या कढ़ाई कुछ भी आप ले लें। मैंने इसमें डाल दिया ऑयल। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हींग। हल्का हल्का इसको हम भूनेंगे। इस तरीके से हींग का भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर सब्जी में आ जाएगा। अब मैं इसमें डाल दूंगी प्याज की पेस्ट जो हमने बनाकर रखी है, सारी ही इसमें डाल देंगे। बहुत इजीली ये सब्जी बन जाएगी। खाने में तो ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है, ट्राई ज़रूर करें। अब इस प्याज को हमें मीडियम हीट पे भूनना है जब तक कि हल्का सा ब्राउन होना शुरू हो जाए। इस तरीके से इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसको हम पीस लेंगे। अब मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया ताकि प्याज हमारा जल्दी से भुन जाए।
आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक इसमें डाल लें। मैंने मुठिया में भी नमक कम ही डाला था क्योंकि कई बार हमें सब्जी बनानी होती है तो मुठिया में नमक तेज़ होने से सब्जी में भी नमक तेज़ हो जाता है। प्याज को भूनने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिए पिसे हुए टमाटर। अब इसमें ऐड कर देंगे हम मसाले, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा ऐड करेंगे धनिया पाउडर करीबन एक छोटा चम्मच, थोड़ा सा ऐड करेंगे गरम मसाला और इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हमें अच्छे से भूनना है जब तक कि मसाला साइडों में ऑयल ना छोड़ना शुरू कर दे। तो बीच बीच में चलाते हुए इस मसाले को आप अच्छे से भून लें ताकि ये सूखे मसाले, प्याज और टमाटर अच्छे से भून जाएं। अच्छे से इसको आप भूनेंगे तो सब्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। कुछ देर भूनने के बाद ये देखिए मसाला एकदम थिक सा हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पानी। तो ग्राइंडर के जार में पानी डालकर मैंने रिंस कर दिया और इसमें ऐड कर दिया। थोड़ा सा पानी मैंने इसमें और ऐड कर दिया। ग्रेवी की थिकनेस आप बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी बॉईल होना शुरू हो गई है। अब इसमें ऐड कर देंगे मुठिया जो हमने बनाकर रखे हुए हैं। तो सारे ही मैं इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ, थोड़े से ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी। मुठिया ऐड करने के बाद हम गैस को मीडियम हीट पे कर देंगे और मीडियम हीट पे इसे हम ढक्कन लगाकर पकाएंगे जब तक ये ग्रेवी अच्छे से ना पक जाए और मुठिया हमारी एकदम सॉफ्ट ना हो जाए। मुठिया ग्रेवी में अच्छे से पकेंगे और एकदम ये सॉफ्ट हो जाएंगे। तो ये देखिए कुछ देर पकने के बाद मुठिया का साइज काफी बड़ा हो गया है, अच्छे से ये फूल गए हैं और एकदम ये सॉफ्ट भी हो गए हैं और ये सब्जी भी हमारी बनकर तैयार हो गई है। सब्जी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लग रही है, साथ में ये टेस्टी बनी भी थी। ट्राई ज़रूर करें, आपको ये ज़रूर पसंद आने वाली है। तो इसे आप सर्व कर सकते हैं चपाती, पराठे, चावल किसी के साथ भी इसे आप खा सकते हैं। अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।